नमस्कार विद्यार्थियों, मैं पंकज पांडे हिंदी परिवार में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके लिए फिर से व्याकरण विभाग से ही बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपके एग्जाम में आता है, अव्यय पहचानना और अव्यय का वाक्य प्रयोग करना, उसका प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड एग्जाम में ग्रामर से संबंधित आपका एक भी प्रश्न ना गलत हो, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैंने ग्रामर के जितने भी वीडियो प्रैक्टिस सेट के बनाए हैं वो आप जरूर देख लीजिए, क्योंकि वो सारे प्रैक्टिस सेट आपके टेक्स्ट बुक से ही लिया गया है। और फिर से मैं आपको बता दूं कि बोर्ड एग्जाम में 99% टेक्स्ट बुक से ही आता है, इसलिए आप टेक्स्ट बुक में जितने भी ग्रामर और राइटिंग स्किल के टॉपिक है उसका प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हर विद्यार्थियों के मन में डाउट रहता है कि हम ग्रामर के टॉपिक, राइटिंग स्किल के टॉपिक की प्रैक्टिस कहाँ से करें। तो सबसे पहले जो टेक्स्ट बुक में दिया उसे जरूर पूरा अच्छे से तैयार कर लीजिए। अगर वो आपने तैयार कर लिया तो उसके बाहर भी आएगा तो आप 110% बड़ी आसानी से कर लेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं पेज नंबर 41 पे। और पहला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य में आए हुए अव्यय को रेखांकित कीजिए और उनके भेद दिए गए स्थान पर लिखिए। तो पहला सेंटेंस है, गाय को घर के सामने खूंटे से बांधा। अब हमें यह पहचानना है कि इसमें अव्यय शब्द कौन से हैं। तो अव्यय किसे कहते हैं, अव्यय के कितने भेद होते हैं, अव्यय को कैसे पहचानते हैं, इस पे वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे एक बार जरूर देख लीजिए, फिर ये प्रैक्टिस करने आइए। मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, अगर वो वीडियो आपने देख लिया ना तो ये सारे प्रश्नों के जवाब आप खुद ही दे देंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। गाय को घर के सामने खूंटे से बांधा, तो इसमें जो अव्यय शब्द है वो है के सामने, और भेद है संबंध सूचक अव्यय। दूसरा सेंटेंस, वह उठा और चला गया। उठा और और दिखा तो जान जाओ समुच्चय बोधक अव्यय। तीसरा, अरे गौशाला यहाँ से 2 किलोमीटर दूर है। अरे के बाद एक्सक्लेमेशन का मार्क है, एक्सक्लेमेशन का मार्क दिखा मतलब बिना सोचे समझे लिख देना है विस्मयादि बोधक अव्यय। नेक्स्ट, वह भारी कदमों से आगे बढ़ने लगा। आगे बढ़ने लगा, आगे क्रिया विशेषण अव्यय। नेक्स्ट, उन्होंने मुझे धीरे धीरे हिलाना शुरू किया। ये तो बहुत आसान है, आपने भी पहचान लिया होगा, धीरे धीरे क्रिया विशेषण अव्यय।
नेक्स्ट, मुझे लगा कि आज फिर कोई दुर्घटना होगी। मुझे लगा कि आज फिर कोई दुर्घटना होगी। दो सेंटेंस दिखा, मतलब बिना सोचे समझे लिखना है, समुच्चय बोधक अव्यय की समुच्चय बोधक अव्यय। नेक्स्ट, वाह वाह, खूब सोचा आपने। इसमें तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। एक्सक्लेमेशन का मार्क दिखा, मतलब विस्मयादि बोधक अव्यय। आखिरी, चाची माँ के पास चली गई। चाची तो होगा नहीं, माँ तो होगा नहीं, चली गई तो होगा नहीं, तो बचा के पास, के पास फिर से संबंध सूचक अव्यय। ये हमारे आठों प्रश्नों का भेद सामने दिया है। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। दूसरे प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। पाठ में प्रयुक्त अव्यय छांटिए और उनके वाक्य बनाकर लिखिए। ये आपको खुद करना है, लेकिन अगर आप दिमाग लगाएँगे, यहाँ बहुत सारे शब्द दिए गए हैं और तीसरा प्रश्न में ये कहा गया है कि नीचे आकृति में दिए हुए अव्यय के भेद पहचान कर उनका अर्थपूर्ण वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पहले प्रश्न में और तीसरे प्रश्न में अंतर है। पहले प्रश्न में कहा था कि अव्यय के शब्दों को रेखांकित करके भेद लिखिए। तीसरे प्रश्न में अव्यय के शब्द ही दिए गए हैं और बोला है भेद पहचान कर अर्थपूर्ण वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो पहला है काश। काश के साथ एक्सक्लेमेशन का मार्क लगा हुआ, मैंने पहले ही बताया एक्सक्लेमेशन का मार्क दिखे मतलब विस्मयादि बोधक अव्यय, तो काश हो गया विस्मयादि बोधक अव्यय और सेंटेंस काश गौशाला यहाँ से दो किलोमीटर दूर होता। लेकिन एक बात मैं और आपको बता दूँ कि बोर्ड एग्ज़ाम में कैसे लिखना होता है, तो सेंटेंस दे दिया जाएगा, फिर उसमें से आपको अव्यय शब्द पहचानना है। तो पहले आप सेंटेंस को कॉपी करोगे, फिर उसमें जो अव्यय शब्द है उसके नीचे अंडरलाइन करोगे, जैसे घर, जैसे गाय को घर के सामने खूंटे से बांधा, तो आप ये सेंटेंस कॉपी करोगे, फिर के सामने के नीचे अंडरलाइन करोगे, फिर दूसरी लाइन में लिखोगे के सामने संबंध सूचक अव्यय। आपको ऐसे लिखना है बोर्ड एग्ज़ाम में, हमेशा याद रखना, ये गलती मत करना। तो पहला शब्द काश विस्मयादि बोधक अव्यय और सेंटेंस काश गौशाला यहाँ से दो किलोमीटर दूर होता। दूसरा बाद संबंध सूचक अव्यय, माँ के बाद, माँ के बाद वह गया। तीसरा बल्कि समुच्चय बोधक अव्यय, सेंटेंस मुंशी प्रेमचंद्र जी लेखक ही नहीं बल्कि कहानी सम्राट थे। नेक्स्ट यदि तो, यदि तो समुच्चय बोधक अव्यय, यदि तुम परिश्रम करते तो अवश्य सफल होते। नेक्स्ट है वाह, विस्मयादिबोधक अव्यय, वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। अगले सेंटेंस की तरफ़ बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दे, जिससे आगे आने वाले वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। और वीडियो आपको पसंद आया, अभी तक पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ मेरा एक ही लक्ष्य है कि आपको बोर्ड एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आ जाए और ये वीडियो जितने बच्चों के पास पहुंचेगा मुझे लगेगा मेरी उतनी मेहनत सफल हुई। तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। अगले सेंटेंस की तरफ़ बढ़ते हैं। के अलावा संबंध सूचक अव्यय, माँ की खुशियों के अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। आप वीडियो को पॉज करके ये सेंटेंस लिख लिख कर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आपने इतना प्रैक्टिस कर लिया तो ये टोटल 25 टू 30 सेंटेंस हो जाएँगे। और 25 टू 30 सेंटेंस की आपने प्रैक्टिस कर ली तो इसमें से नहीं भी आएगा तो भी गारंटेड आप लिख लोगे, लेकिन इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना लिखकर एग्ज़ाम से पहले। आगे बढ़ते हैं। के लिए संबंध सूचक अव्यय, माँ बच्चों के लिए खिलौना लाई। अगला, क्योंकि, जहाँ क्योंकि आ गया तो बिना सोचे समझे लिखना है समुच्चय बोधक अव्यय, वह दुखी है क्योंकि वह फेल हो गया। अगले सेंटेंस की तरफ़ बढ़ते हैं। अगला शब्द है हाय। जैसे ही हाय शब्द आया विस्मयादिबोधक अव्यय, हाय यह क्या हो गया। नेक्स्ट, प्रायः, प्रायः का अर्थ है अक्सर, तो प्रायः क्रिया विशेषण अव्यय, प्रायः देखा जाता है कि रामू स्कूल देर से पहुँचता है या राम प्रायः स्कूल देर से जाता है। नेक्स्ट, और जहाँ भी और दिखा बिना सोचे समझे लिखना, मैंने आपको पहले भी बताया है, समुच्चय बोधक अव्यय, राम और श्याम अच्छे दोस्त हैं। नेक्स्ट, के पास, के पास संबंध सूचक अव्यय, हमारे घर के पास एक मंदिर है, इसलिए इसलिए सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है। दो सेंटेंस को जोड़ने वाला समुच्चय बोधक अव्यय होता है, तो इसलिए समुच्चय बोधक अव्यय। नेक्स्ट, की तरफ, की तरफ ध्यान देना, संबंध सूचक की एक और पहचान है, आपको का, की, के, रा, री, रे, नानी, ने से मिलता है, वो मैंने आपको वीडियो में अच्छे से समझाया है, इसलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक मिल जाएगा, एक बार वीडियो जरूर देख लीजिए। आगे चलते हैं। कारण, कारण संबंध सूचक अव्यय, वह अपने चरित्र के कारण प्रसिद्ध था। नेक्स्ट, अच्छा, विस्मयादि अच्छा विस्मयादि बोधक अव्यय अच्छा तो हम भी साथ चलते हैं। और आखिरी, नहीं तो समुच्चय बोधक अव्यय, तुम मुझे अभी के अभी मिलो नहीं तो देखना मैं क्या करूँगा। इसका और इससे अच्छा सेंटेंस हो सकता है, तुम मेहनत नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे, तुम परिश्रम नहीं करोगे तो सफल नहीं हो सकते। तो ये सेंटेंस है, इसका आप लिखकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर अपना प्यार दिखाते हुए वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिए। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दे, जिससे आगे भी आपको ऐसे ही अलग-अलग टॉपिक के प्रैक्टिस सेट और अलग-अलग टॉपिक के वीडियो आपको मिलते रहे। मिलेंगे हम नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।